नमस्कार साथियों, ICAR Indian Council of Agriculture Research के वैज्ञानिकों ने अभी हाल ही में मछली की एक नई प्रजाति खोजी है और ये जो नई प्रजाति है वो तमिलनाडु के अंदर खोजी गई है। तमिलनाडु का एक जिला है Cuddalore. Cuddalore के जो समुद्री तट हैं वहां पर इसको खोजा गया है। पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी बातें बताता हूं कि जब भी कोई नई प्रजाति खोजी जाती है तो सबसे पहले ये पता लगाया जाता है कि इसे किस जीनस में रखा जाए। अब आप कहोगे सर जीनस क्या होता है? देखिए इसको ऐसे समझिए जैसे हम एनिमल टैक्सोनॉमी पढ़ते हैं, प्लांट टैक्सोनॉमी। अब आप कहोगे सर ये टैक्सोनॉमी क्या है? देखिए चीज़ों को आसानी से पता लगाने के लिए, उनको ठीक तरीके से अरेंज करने के लिए, जिससे हमें कभी उनकी ज़रूरत पड़े तो आसानी से उनको ढूंढ सकें, आसानी से उनके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकें, इसलिए टैक्सोनॉमी बनाई गई है। ये ठीक वैसा ही है जैसे आप अपने घर में सभी चीज़ों को अच्छे से सजा लेते हैं, अच्छे से रख लेते हैं। जैसे किताबों को आपने एक जगह रख लिया, जैसे मान लीजिए आपके पास ढेर सारी किताबें हैं, आपने एग्रोनॉमी की किताबें एक तरफ रख दी, सॉइल साइंस की किताबें एक तरफ रख दी, जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग की एक तरफ रख दी। इससे क्या होगा, जब भी आपको वो किताब ढूंढनी होगी तो आप वहां पर देख सकते हैं, उस सेल्फ में ही जाएंगे आप सिर्फ जहां पर जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग की रखी हुई है। और वहां पर भी आपने फिर कुछ इस तरीके से अरेंज किया है कि भाई जो बेसिक किताबें हैं उनको ऊपर रखा, फिर उनसे जो टफ किताबें हैं उनको नीचे रखा, फिर उनसे और जो टफ है उनको और नीचे रखा, वहां पर भी हमने अरेंजमेंट कर दिया। तो ये क्या हो गया, एक तरह की टैक्सोनॉमी हो गई जिससे आपने एक प्रॉपर अरेंजमेंट किया है। सेम यही चीज़ प्लांट और एनिमल के केस में होता है। आपको पता है भाई इस पृथ्वी पर कितने प्लांट और एनिमल हैं, इतनी सारी स्पीसीज हैं, इतनी सारी स्पीसीज की यहाँ भसड़ मची हुई है कि कुछ पूछो मत। अगर मैं इनका प्रॉपर तरीके से, मैं क्या, अगर हम लोग इसका प्रॉपर तरीके से अरेंजमेंट ना करें तो हम भूल जाएंगे, हम खुद ही नहीं ढूंढ पाएंगे कि हमने वो स्पीसीज ढूंढी थी कि वो कहाँ है, उसको के बारे में कैसे स्टडी करना है। तो उन स्पीसीज को एक प्रॉपर तरीके से अरेंज किया जाता है, इसी को कहते हैं टैक्सोनॉमी। तो इस टैक्सोनॉमी में सबसे छोटे, सबसे निचले पायदान पर आती है स्पीसीज और स्पीसीज से ऊपर आता है जीनस। जैसे कि अगर मैं बात करूं यहां पर गेहूं, तो गेहूं का बॉटनिकल नेम क्या है, ट्रिटिकम एस्टिवम। तो ये ट्रिटिकम एस्टिवम, ये जो बॉटनिकल नेम है ना, ये जीनस और स्पीसीज से मिलकर के बना है। यहाँ पर ट्रिटिकम क्या है, जीनस है, और एस्टिवम क्या है, स्पीसीज है। तो ऐसे ही अगर मैं इसकी बात करूं, ये जो मछली खोजी गई है, अब ये तो नई स्पीसीज है, तो नई स्पीसीज है तो नाम तो हम अपनी तरफ से रख सकते हैं, लेकिन जीनस हम अपनी तरफ से नहीं रख सकते, जीनस का हमें ढूंढना पड़ेगा। वो कैसे ढूंढोगे, जहां पर सेम कैरेक्टरिस्टिक होंगे। ये मछली है, हमारे पास ढेर सारे जीनस पहले से हमको पता है, उन सभी जीनस में देख लो भाई कि इस मछली के कैरेक्टर किन मछलियों के साथ मिलते जुलते हैं। तो पता ये चला कि ये जो मछली है वो एक जीनस है जिम्नोथ्रिक्स। जिम्नोथ्रिक्स में पहले से ही 28 स्पीसीज हैं, उन सबसे कैरेक्टरिस्टिक से मिल रही है। तो हमने ये तय किया कि ये जो नई मछली खोजी गई है इसको जिम्नोथ्रिक्स जीनस में हम रख देंगे।
अब जीनस तो तय हो गया जिम्नोथ्रिक्स। अब आती है इसकी स्पीसीज पर कि स्पीसीज का नाम क्या रखें, तो स्पीसीज का नाम रख दिया तमिलनाडु के नाम पर और नाम रखा गया है तमिलनाडुएंसिस। ये सही था गुरु, तमिलनाडुएंसिस। तो नाम क्या पड़ गया इसका, साइंटिफिक नेम जिम्नोथ्रिक्स तमिलनाडुएंसिस। ये हो गई इसकी पहचान। और कॉमन नेम की बात की जाए तो कॉमन नेम यहां पर पड़ गया है tamil Nadu brown moray eel. यहां पर इसका फोटो भी देख लीजिए आप, इस तरह की कुछ दिखती है ब्राउन कलर की। यहां पर तो फोटो बड़ा है, इतनी बड़ी नहीं होती है, छोटी सी है, ब्राउन कलर की है। देखिए इसकी शुरुआत कैसे हुई। ICAR के जो रिसर्चर्स हैं और जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने एक एक्सप्लोरेशन सर्वे स्टार्ट किया। अब आप कहोगे सर ये एक्सप्लोरेशन सर्वे क्या चीज़ होती है? सर्वे तो आपने सुना होगा। एक्सप्लोरेशन का मतलब होता है a travel for the discovery. जब आप किसी की किसी चीज़ की खोज में निकलते हैं उसे कहते हैं एक्सप्लोरेशन। तो भाई यहाँ के जो वैज्ञानिक थे ICAR के, वो भी खोज में निकले कि चलो कुछ मछली की नई प्रजाति ढूंढ लेते हैं। तो ये तमिलनाडु के कुड्डालोर जिले में, और कुड्डालोर जिले में दो फिश लैंडिंग सेंटर हैं जिनके नाम है भाई अजीब से नाम है, मेरे प्रोनाउंसिएशन में अगर कुछ गलती हो तो माफ करना। एक है परंगी पेट्टई और दूसरा है मुडासा लोडई। परंगी पेट्टई और मुडासा लोडई फिश लैंडिंग सेंटर है Cuddalore डिस्ट्रिक्ट में, वहां पर इसकी खोज की गई, ठीक है। और यहाँ पर जो टीम थी उन टीम में जो प्रमुख वैज्ञानिक हैं, रिसर्चर्स हैं, उनमें से एक है पी कोडेश्वरन और दूसरे हैं आपके जी कांताराजन। और इनके अलावा इनकी टीम भी थी। इनको क्रेडिट जाता है कि इन्होंने ये मछली की नई प्रजाति खोज निकाली है। इसके अलावा कुछ और बातें इसके बारे में बताएं कि भाई यहाँ पर हमको पता कैसे चलेगा कि भाई ये जो स्पीसीज है वो हमने जिम्नोथ्रिक्स में रखी है। तो यहाँ पर कई सारी एक्सटेंसिव स्टडी, सबसे पहले तो यहाँ पर हम लोग उसकी मॉर्फोलॉजी को प्रॉपर तरीके से देखते हैं। इसके अलावा उसका जो स्केलेटन है उसकी रेडियोग्राफी कराते हैं, जैसे हम लोग एक्सरे कराते हैं ना, ऐसी उनकी भी रेडियोग्राफी एक्सरे कराया जाता है। इसके अलावा एडवांस्ड मॉलिक्यूलर मार्कर टेक्निक का भी इस्तेमाल होता है। इन सब चीज़ों से हम पता करते हैं कि इसके कैरेक्टरिस्टिक किन मछलियों के साथ मिल रहे हैं। तो ये सारी टेक्निक का इसमें यूज़ किया गया और पता चला कि इस मछली की जो कैरेक्टरिस्टिक है वो जीनस जिम्नोथ्रिक्स नाम के उसमें जो स्पीसीज हैं मछलियों की उनसे मिलते जुलते हैं। तो भाई ये जो जीनस है ना जिम्नोथ्रिक्स, इसके अंदर पहले से मैंने बताया कि 28 स्पीसीज थी जो कि अब बढ़ करके 29 हो चुकी हैं, ठीक है। और इस ये जो मछली है वो बेसिकली आपके इंडियन ओशियंस में, इंडियन ओशियंस में जैसा कि मैंने बताया, एक तो कुड्डालोर जो कोस्ट है, बे ऑफ बंगाल है, साउथ ईस्ट कोस्ट जो है इंडिया के, वहाँ पर ये पाई जाती है। यूजुअली 25 से 30 मीटर की गहराई पर यह मछली हमको देखने को मिल जाती है। तो ये जानकारी है इस मछली को लेकर के। बाकी की कुछ और बातें बताएं कि भाई इसका जो हेलो टाइप है, इस मछली का जो हेलो टाइप है उसको रजिस्टर्ड कर दिया गया है नेशनल फिश म्यूजियम में और repository of the ICAR NBFPGR। ये NBFPGR क्या है? National bureau of fish genetic resources. कहाँ पर है ये? लखनऊ में। इसको याद रखिएगा, क्वेश्चंस यहाँ से आ जाते हैं। अच्छा, कुछ लोग कहेंगे सर ये हेलो टाइप क्या चीज़ होती है? देखिए हेलो टाइप को हम ये कह सकते हैं कि भाई किसी भी पर्टिकुलर स्पीसीज को डिस्क्राइब करने के लिए एक तरह से कह सकते हैं कि भाई ये एक ये फिजिकल एग्जाम्पल है, एक भौतिक उदाहरण है, या कह सकते हैं उसका चित्रण है। जब भी कोई स्पीसीज हमको मिली है तो उस स्पीसीज के बारे में क्या डिस्क्राइब किया गया है, तो वो जो चीज़ हमने डिस्क्राइब की है, जो फिजिकल एग्जाम्पल हमने दिया है कि भाई ये मछली ऐसी ऐसी है, या उसका हमने एक इलस्ट्रेशन, एक डायग्राम, एक चित्रण हमने उसका बताया है, तो वो सारी चीज़ें उसको कहते हैं हेलो टाइप। ठीक है, तो वो जो हेलो टाइप है एक तरह से सिंगल स्पेसिमेन होता है, उसको हमने रजिस्टर्ड करा लिया है नेशनल फिश। हमने क्या, वो जो ऑथर हैं जिन्होंने इसको खोजा है उन्होंने नेशनल फिश म्यूजियम में इसको रजिस्टर्ड करा लिया है और साथ में ICAR NBFGR जो लखनऊ में वहाँ की रिपोजिटरी में भी इसको रजिस्टर्ड करा दिया है। तो ये जानकारी थी इस मछली को लेकर के। ठीक है, धन्यवाद।